उत्रपरदेश के इतिहास में बहुती कम समय ऐसे देखा जाता है कि जब किसी पार्टी ने अपने जिला कारेकारनी के ग्यारा जिला अध्यक्षों को एक साथ पत से हटा दिया हो इससे यह साथ पता चलता है कि पार्टी आला कमान किसी भी कीमत पर गुस्थाकी माफ करने के मून में नहीं है आज आपको हम बताएंगे कि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रे अध्यक्ष अखिलेश श्यादव ने क्यों ग्यारा जनपतों के जिला अध्यक्षों को एक साथी पत से मुक्त कर दिया और अखिलेश के इस फैसले का कारण क्या था 2022 के चुनाव से पहले अखिलेश श्यादव बिल्कुल भी अपने संग्ठन को धील देने के इरादे में नहीं है अखिलेश उनी नेताओं और कारेकरताओं को पद दे रहे हैं और जिम्मेदारी दे रहे हैं जो कठिन से कठिन परिस्तिती में भी काम कर सके पार्टी के संद पर्तियाश शी अपना नामंकन नहीं कर पाई है जिसकी वजह से पार्टी ने इस बात को बहुती गंभीरता से लिया है और जिम्मेदार जिल्ला अध्यक्षयों को ततकाल प्रभाव से मुक्त कर दिया कि यो ही नहीं मैं मैं बन जाता हूँ रोज बहले केरन का छोड ढूमने निकल जाता हूँ धूप च्छाओं दिन रात की परवा किये बिना पढ़ता जाता हूँ तब कहीं उस उम्दा अनुभाव को दुनिया तक पहुँचा पाता हूँ यो ही नहीं मैं रजनी कंधा बन जाता हूँ अखिलेश ने उत्तरप्रदेश की राश्णीती में इस बात को साफ कर दिया है कि वह 2022 के विधान सभा चुनाव को लेकर बहुती सचेत और गंभीर हैं अगर कोई भी चूप पार्टे की किसी भी कारेकरता या नेता से होती है और पार्टे को नुकसान होता है तो अखिलेश बरदाश्ट करने वाले नहीं है यो तो अखिलेश यादव काफी सौंमे और कोमल सभाव के नेता माने चाते हैं मगर अखिलेश यादव लापरवाई बरदाश्ट नहीं करते यह भी उनकی एक विशेशता है और यही कारण है जिसकी बज़ा से एक ही बार में 11 जिला अध्धक्षों को पत से हटा दिया गया और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेस्बुक पर और ज्यादा जानकारी के लिए न्यूज नशा की वेब साइट पर जाएं आपको टाइप करना होगा सिर्फ न्यूज नशा